नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश से लेखपाल के एग्जाम 2021 के बारे में हम बात करेंगे और इस फॉर्म को फिल करने का मौका किन बच्चों को मिलेगा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि काफ़ी बच्चों के मन में डाउट है कि उनको मौका मिलेगा या नहीं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसा कि आप लोग को पता है कि UPSSSC PET का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है और उसी के मार्क्स के बेसिस पे आप लेखपाल एग्जाम 2021 के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। एक दोस्तों छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। चलिए हम अब जानते हैं कि कौन से बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो आप लोग को काफ़ी डाउट होगा और परसेंटाइल भी आप लोग को मार्क्स दिया गया है, परसेंटाइल के बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो काफ़ी यूट्यूब चैनल वाले कहते होंगे कि इतने परसेंट पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मतलब एक कट ऑफ भी बताया बताते होंगे, मैंने भी बताया कट ऑफ है, बट कट ऑफ का यहाँ कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। सभी बच्चों को फॉर्म फिल करने का मौका मिलेगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ उसके पीछे मैं लॉजिक बताता हूँ आपको, क्योंकि इससे पहले जो ग्रामीण बैंक का एग्जाम होता था वहाँ भी क्या होता था कि एग्जाम करवाने के बाद सभी बच्चों को फॉर्म अप्लाई करने का मौका दिया जाता था। मतलब वहाँ भी जो ग्रामीण बैंक का एग्जाम होता था आईबीपीएस के थ्रू, वहाँ एक साल का एग्जाम होता था। मतलब एक बार एग्जाम ले लिया गया आपको, उसके बाद एक, एक स्कोर कार्ड आपको दे दिया गया और वो स्कोर कार्ड एक साल के लिए वैलिड होता था। तो ऐसा पहले भी एग्जाम हो चुका है। तो UPSSSC PET जो एग्जाम है ना, कुछ इसी प्रकार का एग्जाम है जहाँ पे आपको स्कोर कार्ड दे दिया गया और एक साल के लिए आपका मार्क्स क्या होगा, वैलिड होगा। अब यहाँ पे क्या किया जाएगा, अब यहाँ पे जितने भी बैंक जितने भी वैकेंसी निकलेंगे, जैसे मान लीजिए लेखपाल का वैकेंसी निकला, लेखपाल का वैकेंसी निकला तो लेखपाल के लिए क्या किया जाएगा कि सभी कैंडिडेट को फॉर्म फिल करने का मौका दिया जाएगा। मान लीजिए सभी को दिया जाता है और उसके बेसिस पे अगर आप लोग के पास ट्रिपल सी अभी, अभी तक नहीं है तो अभी भी कर लीजिए, अभी भी आपको को टाइम मिल सकता है, क्योंकि ये हो सकता है कि इलेक्शन का टाइम है, इलेक्शन के टाइम पे ऐसा ये नोटिस निकाले कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ट्रिपल सी चाहिए। ट्रिपल सी तो हंड्रेड परसेंट चाहिए और ट्रिपल सी के जगह पे अगर बीटेक है कंप्यूटर साइंस में, बीसीए है या कोई भी ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट डिग्री आपके पास है तो भी आप इस फॉर्म को आसानी से फिल कर सकते हैं। तो अभी भी अप्लाई कर दीजिए आप ट्रिपल सी के लिए, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ट्रिपल सी मांग सकते हैं या एक डेट दे सकते हैं कि इस डेट तक आपका ट्रिपल सी का डिग्री आ जाना चाहिए, ठीक है। हो सकता है फॉर्म फिल करते समय आपको ट्रिपल सी ना मांगे, बट ये मांग सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको बता रहा था कि बता रहा था कि ये फॉर्म आप लोग सभी फिल करेंगे और उसमें जिनका भी ट्रिपल सी होगा उनको क्या किया जाएगा, छांट लिया जाएगा। जिनका भी क्वालिफिकेशन होगा ट्रिपल सी प्लस में ग्रेजुएशन होगा उनको क्या किया जाएगा, निकाल दिया जाएगा, मतलब उनको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। और कट ऑफ जो बनाया जाएगा इस फॉर्म को कि इस फॉर्म को क्या किया जाएगा, इस फॉर्म को भरने के बाद, मतलब पहले फॉर्म भरवा लिया जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा कि किनका किनका ट्रिपल सी है और ग्रेजुएशन है, मतलब जो क्वालिफिकेशन है वो किनके किनके पास है। उसके बाद आपको, आपको कट ऑफ दिखाया जाएगा, मतलब उसके बाद कट ऑफ जारी किया जाएगा। अभी कोई भी कट ऑफ नहीं आएगा, ठीक है ना, अभी कोई भी कट ऑफ नहीं आएगा, क्योंकि मान लीजिए कि ये आठ परसेंट बच्चों को बुलाते हैं। अब आठ परसेंट बच्चों के पास, मान लीजिए ज़्यादातर बच्चों के पास अगर ट्रिपल सी का डिग्री नहीं है तो क्या होगा कि उतने बच्चे मिल ही नहीं पाएंगे जितने उनके पास वैकेंसी है, ठीक है ना। तो ये रिस्क नहीं लेना चाहेंगे, ये पहले क्या करेंगे, फॉर्म को फिल करवा लेंगे, उसके बाद एक कट ऑफ जारी करेंगे, शॉर्ट लिस्टेड करेंगे, उसके बाद आपको बताएंगे कि आप क्वालिफाई है या नहीं, मतलब एक और रिजल्ट निकलेगा क्वालिफाइड नॉट क्वालिफाइड करके, ठीक है ना। तो पहले फॉर्म फिल करवाया जाएगा, उसके बाद आपका कट ऑफ जारी किया जाएगा। अभी कोई भी कट ऑफ नहीं आएगा, फॉर्म बहुत जल्द देखने को मिल सकता है आपको। हो सकता है कि 10 नवंबर से पहले आपको फॉर्म देखने को मिल जाए और इलेक्शन से पहले उस फॉर्म को फिल भी करवा लिया जाए। और ये एक चुनाव, चुनाव के समय चुनावी नीति भी हो सकता है, ट्रिपल सी नहीं मांगा जाए, अभी आपसे नहीं मांगा जाए, बट इसके लिए ट्रिपल सी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे आपको अब जो भी काम करना होता है वो कंप्यूटर पे काम करना होता है, मतलब आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। आप कोई भी जॉब के लिए अप्लाई कीजिए, रेलवे से लेके आप कोई भी जॉब के लिए अप्लाई कीजिएगा, आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। और गवर्नमेंट जो होती है, यूपी गवर्नमेंट होती है, वो ट्रिपल सी को वैलिड रखती है। जैसे कि आप देखेंगे यूपी जो हाई कोर्ट का निकला था, इलाहाबाद हाई कोर्ट का निकला था, वहाँ भी ट्रिपल सी मांगा गया था। तो ट्रिपल सी सब जगह मांगा जा रहा है, तो यहाँ निश्चित रूप से ट्रिपल सी मांगा जाएगा। अगर आपके पास ट्रिपल सी नहीं होगा तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और मैं बता दूं, सभी लोग इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर मान लीजिए कि इलेक्शन के कारण, इलेक्शन के कारण इन्होंने बोल दिया कि ट्रिपल सी अभी नहीं चाहिए, तो बाद में तो चाहिए ही होगा। तो उससे अच्छा है कि अभी भी मौका है, ट्रिपल सी के लिए अप्लाई कर दीजिए आप लोग और ट्रिपल सी सर्टिफिकेट ले लीजिए, ताकि आप लोग को आगे चल के कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि लेखपाल में आपको ट्रिपल सी चाहिए, हंड्रेड परसेंट चाहिए, ठीक है ना। तो ये फॉर्म नवंबर में आएगा और लेखपाल का फॉर्म भरने का मौका सभी को मिलेगा, जिनका कि, कि, कितना भी परसेंटाइल है, पचास परसेंटाइल है तो भी आपको ये मौका देने वाले हैं। तो आप लोग ये अभी आप लोगों को कुछ भी नहीं पता है कि इसका कट ऑफ कितना जाएगा, वो कट ऑफ तभी बताया जा सकता है जब आप जब उनको वो बच्चे मिल जाएंगे जिनके पास इनका क्वालिफिकेशन है, ठीक है ना। जैसे मेडिकल वाला फॉर्म होगा तो मेडिकल वाले में मान लीजिए कि कुछ ऐसे पोस्ट है यहाँ पे UPSSSC के अंदर अंडर में जिसमें दो ही हज़ार पोस्ट है। अब दो हज़ार के लिए तो मान लीजिए दो परसेंट हो जाएगा, जिसका नाइन्टी एट परसेंटाइल है केवल वही अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे क्या हो जाएगा कि इनको बच्चे ही नहीं मिलेंगे, ठीक है ना। लेखपाल के लिए जिनका नाइन्टी टू प्लस परसेंटाइल है वही अप्लाई कर सकते हैं इस हिसाब से, अगर पंद्रह गुना लेंगे तो। तो इस तरह से बच्चे मिलेंगे ही नहीं। तो जो होगा ये हंड्रेड परसेंट होगा जो मैं बता रहा हूँ। या तो बाईस हज़ार बाईस हज़ार फॉर्म एक साथ निकालेंगे क्योंकि इलेक्शन का समय है और ये दिखाना चाहेंगे कि हम एक साथ हमने बाईस हज़ार वैकेंसी निकाला है, ठीक है। बीजेपी में यही होता है कि वो नंबर से के साथ खेलते हैं, तो एक साथ ये बाईस हज़ार वैकेंसी निकाल सकते हैं और उसके लिए एक साथ फॉर्म फिल करवा सकते हैं, ठीक है ना। एक ही साथ फॉर्म फिल करवा सकते हैं, अलग अलग नहीं फिल करवाएंगे। और जब कट ऑफ निकालेंगे तो लेखपाल का अलग निकालेंगे और जो अलग अलग डिपार्टमेंट है उनका अलग अलग कट ऑफ निकलेगा। मतलब जो वैके जो अलग अलग वैकेंसी जो निकलेगा उनका अलग अलग कट ऑफ निकाल सकते हैं। बट अभी इलेक्शन से पहले ये ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे, इलेक्शन के बाद ऐसा करने वाले हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए आप तैयार हो जाइए, फॉर्म सभी को फिल करने का मौका मिलने वाला है, ठीक है ना। इलेक्शन के समय आपको थोड़ा सम्मोहित करने का कोशिश किया जाएगा, तो बट फॉर्म सभी को फिल करने का मौका मिलेगा और ट्रिपल सी आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप फॉर्म बाद में आपको ज़रूर प्रॉब्लम हो सकता है। तो अभी भी टाइम है, अभी सोचिए मत, ट्रिपल सी आप लोग जल्दी से कर लीजिए। अगर इसके अलावा भी कोई किसी का कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और मैं बता दूं कि अभी बिल्कुल भी कोई कट ऑफ नहीं जाने वाला है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोगों का काफ़ी अच्छा रहे। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.